केंद्रीय रक्षा एवं पर्यटन राज्य मंत्री अजय भट्ट ने आज रामनगर में 28 मार्च से शुरू होने वाले जी-20 सम्मेलन की तैयारियों का जायजा लिया। सम्मेलन 30 मार्च तक चलेगा। इस दौरान उन्होंने अधिकारियों के साथ पंतनगर हवाई अड्डे से सड़क मार्ग में चल रहे कार्यों का निरीक्षण किया। उन्होंने यात्रा मार्ग पर पड़ने वाले नया गाँव, बेलपड़ाव और बैराज में हो रहे सौंदर्यीकरण कार्यों का भी निरीक्षण किया। केंद्रीय राज्य मंत्री ने कहा कि जी-20 सम्मेलन से उत्तराखंड को विश्व में नई पहचान मिलेगी।
दो दिन के बाद यहाँ पर देश और दुनिया के बहुत ही विशेषज्ञता रखने वाले विद्वान यहाँ पहुँचने वाले हैं, जिनकी बैठकें हो रही हैं। कई प्रकार की बैठकें हैं जो विश्व के लिए तो बहुत इम्पोर्टेंट रहेंगी रहेंगी, लेकिन हमारे देश के लिए भी बहुत बड़ा एक सौभाग्य है कि हम लोगों को भी बहुत सारी चीज़ों के बारे में जानकारी मिलने वाली है और हम अपनी जानकारी विदेश के जो हमारे मेहमान आ रहे हैं उनको देने वाले हैं।
इस मौके पर केंद्रीय राज्य मंत्री अजय भट्ट ने कहा कि जमरानी बाँध निर्माण को मंजूरी मिल गई है। अब जल्द ही बाँध निर्माण का कार्य शुरू हो जाएगा।
जमरानी बाँध पूरी तरह से स्वीकृत हो गया है। जो लास्ट बैठक थी वो बैठक भी हो चुकी है। अब सिर्फ माननीय जो कैबिनेट है, कैबिनेट के अंदर जाना है। मुझे पूर्ण भरोसा है कि माननीय प्रधानमंत्री जी के नेतृत्व में अति शीघ्र कैबिनेट से पास होने के बाद जमरानी का काम भी प्रारंभ हो जाएगा।